नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है। और raj kundra का जो मामला है उसमें आए दिन कई नए खुलासे हो रहे हैं। आज एक और बड़ी बात सामने आई है। raj kundra पोर्नोग्राफी मामले में अब जज ठाकुर ने मुंबई पुलिस पे सवाल खड़े कर दिए हैं। raj kundra के सहयोगी Yash Thakur उर्फ अरविंद श्रीवास्तव ने मुंबई पुलिस द्वारा अपने खिलाफ लगाए गए सभी आरोपों से इनकार कर दिया है। मुंबई पुलिस को भेजे गए एक पत्र में ठाकुर ने अपने वकील के माध्यम से ये कहा है कि उन्होंने मजिस्ट्रेट अदालत में एक आवेदन दायर कर अपने और अपने परिवार के बैंक खातों को अनफ्रीज करने का अनुरोध किया है। मैं आपको बताती हूँ कि Yash Thakur क्या हैं, कौन हैं और उन पे क्या आरोप हैं। पुलिस ने raj kundra से जुड़े चल रहे पोर्नोग्राफी मामले की जांच में उन पे आरोप लगाया कि Yash Thakur ने raj kundra की कंपनी में बने पोर्नोग्राफी कंटेंट के डिस्ट्रीब्यूशन में एक इम्पॉर्टेंट रोल निभाया है। इन आरोपों से इनकार करते हुए Yash Thakur ने कहा है कि मैंने अपने वकील के माध्यम से ये साफ कर दिया है कि न्यूफ्लिक्स और यूएस आधारित कंपनी है। मुझे एक सलाहकार के रूप में काम पर रखा गया था। मैंने कभी raj kundra या उनके किसी सहयोगी से बात नहीं की। Yash Thakur ने यह भी साफ किया कि उन्हें उन्होंने raj kundra या उनके सहयोगियों के साथ कोई लेन देन नहीं किया है। और ये भी आरोप है कि Yash Thakur पिछले दो सालों से उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में नब्बे अश्लील फिल्मों के वितरण में शामिल था। Yash Thakur का कहना है कि ये गलत है, ये कोई मेरी कंपनी नहीं है। और Yash Thakur ने यह भी आरोप लगाया है कि raj kundra को गिरफ्तार करने वाले सीनियर पुलिस इंस्पेक्टर उन्हें इस मामले में घसीटने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनका raj kundra और उनकी फर्मों से कोई लेन देन नहीं है, ना कोई उनसे उनका कोई वास्ता है। अभिनेत्री गहना वशिष्ठ ने हाल ही में एक इंटरव्यू में ये कहा था कि पुलिस से ने उनसे रिश्वत मांगी थी और हाल ही में एक व्हाट्सएप चैट में Yash Thakur का नाम सामने आया था। Yash Thakur का कहना है कि मैंने गहना का इंटरव्यू सुना जिसमें उसने पुलिस से पैसे मांगने का जिक्र किया है और ये भी सच है कि उसने कुछ पैसे की व्यवस्था की। उसके वकील ने मुझे बताया कि पुलिस पैसे की मांग कर रही है और मुझसे पूछा कि मैं क्या करूं, पैसे की व्यवस्था कर सकता हूं, क्योंकि गहना केवल छह से सात लाख रुपए की व्यवस्था कर सकती है। उन्होंने ये भी कहा कि उनके वकील के फोन पर करीब दस से पंद्रह लाख रुपए की डिमांड आई थी। और Yash Thakur बोल्ड कंटेंट और raj kundra पोर्नोग्राफी मामले के बारे में बात करते हुए कहते हैं कि इस मामले को पोर्न रैकेट कहना खबर को केवल सनसनीखेज बना रहा है, ये पूरी तरह से गलत है। उन्होंने कहा कि अगर नग्नता को पोर्न के रूप में बताया जा रहा है तो अनुराग कश्यप की सेक्रेड गेम्स, शेखर कपूर की बैंडिट क्वीन और मीरा नायर की कामसूत्रा भी अश्लील कंटेंट की श्रेणी में आती हैं। भारतीय पुलिस हम पर आरोप तय करने के लिए धारा सड़सठ का इस्तेमाल करती रही है और उन्होंने सभी आरोपों को एक सिरे से खारिज करते हुए कहा कि पुलिस हमसे पैसे की डिमांड भी कर रही है। तो दोस्तों, ये थी raj kundra और Yash Thakur से जुड़ी हुई खबर। आप मेरे चैनल पे बने रहिए और देते रहिए अपनी कीमती राय मेरे कमेंट बॉक्स में। जय हिंद, जय भारत।